एक समय की बात है, एक राज्य में एक प्रतापी राजा राज करता था। एक दिन उसके दरबार में एक विदेशी आगंतुक आया और उसने राजा को एक सुंदर पत्थर उपहार स्वरूप प्रदान किया। राजा वो पत्थर देख बहुत प्रसन्न हुआ। राजा ने उस पत्थर से भगवान विष्णु की प्रतिमा का निर्माण कर उसे राज्य के मंदिर में स्थापित करने का निर्णय लिया और प्रतिमा निर्माण का कार्य राज्य के महामंत्री को सौंप दिया। महामंत्री गांव के सर्वश्रेष्ठ मूर्तिकार के पास गया और उसे वो पत्थर देते हुए बोला, महाराज, मंदिर में भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित करना चाहते हैं। सात दिन के भीतर ये प्रतिमा प्रस्तुत कर राजमहल पहुंचा देना। इसके लिए तुम्हें पचास स्वर्ण मुद्राएं दी जाएंगी। पचास स्वर्ण मुद्राओं की बात सुनकर मूर्तिकार खुश हुआ और महामंत्री के जाने के तुरंत बाद ही उसने मूर्ति निर्माण का कार्य कार्य आरंभ कर दिया ताकि इसे जल्द से जल्द पूरा कर सके। उसने अपने औजारों में से एक हथौड़ा लिया और पत्थर तोड़ने के लिए उस पर हथौड़े से वार करने लगा, किंतु पत्थर जस का तस रहा। मूर्तिकार ने हथौड़े के कई वार पत्थर पर किए, किंतु पत्थर नहीं टूटा। पचास बार प्रयास करने के बाद मूर्तिकार ने एक अंतिम बार प्रयास करने के उद्देश्य से हथौड़ा उठाया, लेकिन फिर उसने अपनी हाथ खींच ली, क्योंकि उसने सोचा कि पचास बार वार करने पर जहां इस पत्थर का कुछ नहीं हुआ, यहाँ एक बार से क्या होगा। वो पत्थर लेकर वापस महामंत्री के पास राजमहल गया और उसे यह कहकर लौटा दिया कि इस पत्थर को तोड़ना नामुमकिन है, इसलिए इससे भगवान विष्णु की प्रतिमा नहीं बन सकती। लेकिन महामंत्री को महाराज का आदेश तो किसी भी रूप से पूर्ण करना था, इसलिए उसने भगवान विष्णु की मूर्तिमा की प्रस्तुति करने का यह काम गांव के एक साधारण मूर्तिकार को सौंप दिया। उस सामान्य मूर्तिकार ने महामंत्री के सामने ही उस पत्थर पर एक बार किया और वो पत्थर टूट गया। पत्थर के टूटने के बाद मूर्तिकार अपने काम में जुट गया कि उसे मूर्ति बनानी है। यह देख राजमंत्री ये सोचने लगा कि अगर वो पहले वाला मूर्तिकार एक बार और प्रयास कर लेता तो आज वो पचास मुद्राएं उसकी होती। वो मूर्ति बनाने में सफल हो जाता, अपने कार्य में सफल हो जाता, सिर्फ एक अंतिम प्रयास से। तो मित्रों, आज की इस कहानी से हमने ये सीखा कि किसी भी कार्य में असफलता मिलने के बावजूद भी हमें अपना एक अंतिम प्रयास करना चाहिए। क्या पता जिस प्रयास को करने से पहले ही हम अपने हाथ खींच रहे हैं, वही प्रयास हमें सफलता दिला दे। इसलिए कभी भी कोई भी प्रयास छोटा नहीं होता, यही छोटे छोटे प्रयास ही हमें अंतिम प्रयास तक ले जाते हैं और सफलता दिलाते हैं। मित्रों, ये कहानी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट करें। शुक्रिया।